आनन्द धाम की ओर धर्म प्रसंग में महापुरुष स्वामी शिवानंद जी महाराज, अध्याय अठावन, पृष्ठ संख्या एक सौ तिहत्तर, बेलूर मठ, शनिवार 28 सितंबर उन्नीस सौ उनतीस। इस अध्याय के पूर्व भाग में हमने सुना था कि बंगाल की एक विशिष्ट संस्था के दो भक्त कार्यकर्ता महापुरुष महाराज से मिलने आए और उन्हें अपनी कुछ जिज्ञासाएँ कहने लगे। उन्होंने पूछा कि श्री रामकृष्ण द्वारा अपने अंतरंग भक्तों को किस प्रकार संघबद्ध किया गया और इस संघ की शक्ति का रहस्य क्या है। आइए अब हम इनके वार्तालाप को आगे सुनते हैं। भक्त पूछते हैं, अच्छा महाराज, जिस प्रेम शक्ति की डोर से ठाकुर ने आप सब लोगों को एक साथ बाँध रखा था और आप लोगों के भीतर जो प्रेम शक्ति ठाकुर ने संचारित की थी, उसका तो समय के साथ ह्रास हो रहा है तथा आगे और भी होगा, तो फिर अब वह शक्ति किस प्रकार अक्षुण्ण बनी रह सकेगी? किस प्रकार उस शक्ति प्रवाह को दीर्घकाल तक जगत के कल्याणार्थ अविच्छिन्न और अव्याहत रखा जाए? महापुरुष महाराज, देखो, इस नश्वर जगत में कोई भी वस्तु चिरस्थायी नहीं है। कोई भी शक्ति चिरकाल तक समान रूप से कार्य नहीं किए जा सकती। शक्ति की गति कैसी है जानते हो? ठीक वेव यानी तरंग के समान, वेव लाइक मोशन, तरंगायित गति में शक्ति हमेशा खेल करती है। कभी-कभी बड़े वेग से बहुत ऊपर उठती है और कभी मंद गति से नीचे की ओर जाती है। यही चिरकाल से होता रहा है और यह जो आज मंद गति सी दिखाई देती है, वही भविष्य में वेगमयी गति की सूचना दे रही है। अब किस प्रकार इस शक्ति को अव्याहत रखा जाए, यह मनुष्य भला कैसे जानेगा? इसे तो केवल मां ही जानती हैं। जिन महाशक्ति में इस जगत में शक्ति का उद्भव हो रहा है, एकमात्र वे ही जानती हैं कि किस तरह इस शक्ति की रक्षा की जाए। जो आद्या शक्ति महामाया जगत के कल्याणार्थ अपनी शक्ति की अभिव्यक्ति करती हैं, वे ही जानती हैं कि किस प्रकार और कब तक वे उस शक्ति को वेगमयी बनाए रखेंगी। हम लोगों के लिए उनके ऊपर पूर्णतया निर्भर रहने के अतिरिक्त और कोई उपाय है ही नहीं। भक्त, हम लोगों ने ठाकुर श्री रामकृष्ण देव को जीवन का आदर्श बनाया है। उन्हीं के भाव में अपने जीवन को गढ़ने की चेष्टा भी करते हैं। इस विषय में आपकी सहायता की याचना करते हैं। आप ठाकुर के अंतरंग पार्षद हैं, कृपया कर हमें थोड़ा सा आलोक प्रदान कीजिए।
महापुरुष महाराज, बच्चा, तुम लोग धन्य हो जो तुमने श्री रामकृष्ण देव को जीवन का आदर्श बनाया है। वे ही इस युग के ईश्वर हैं। जो उनके शरणागत होगा, उसका कल्याण अवश्य होगा। मैं बहुत आशीर्वाद देता हूँ। तुम लोगों को शक्ति मिले, तुम लोग धन्य हो जाओ। तुम लोगों का मानव जीवन सार्थक हो। और बच्चा, जिस आलोक की बात करते हो, वह तो भीतर से आता है। जितना अंतर्मुखी होने की चेष्टा करोगे, जितना अंतर से भी अंतरतम प्रदेश में प्रवेश करोगे, उतना ही आलोक दिखाई देगा। आलोक बाहर कहीं नहीं है, सब भीतर है, भीतर। वे प्रकाश स्वरूप माँ सभी के अंदर हैं, मेरे, तुम्हारे सभी के भीतर हैं। वे ब्रह्मा से लेकर कीट परमाणु स्थावर जंगम सब में हैं। उन्हीं आदिभूता महामाया के पास प्रार्थना करो, सब कुंजियाँ उनके पास हैं। वे थोड़ी कृपा करके यदि चाबी घुमा दें तो आलोक राज्य खुल जाएगा। वे चैतन्य स्वरूप सबकी नियंता आद्या शक्ति ही मन, बुद्धि, अहंकार सबकी करता है। समस्त जगत की उत्पत्ति स्थान है। उन्हीं माँ के अंदर से हम सब लोग आए हैं और उन्हीं में फिर हम सब लोगों का लय हो जाएगा। और वे आद्या शक्ति, वे ब्रह्म शक्ति साधारण बुद्धि और मन के अगम्य हैं। शुद्ध मन में उनका प्रकाश होता है। साधन भजन द्वारा मनुष्य उनको पकड़ नहीं सकता, उनकी धारणा नहीं कर सकता। वे स्वयं प्रकाश हैं। उनकी चैतन्य शक्ति से ही जगत चैतन्यमय है। और जैसा कि मुंडक उपनिषद में कहा गया है, वहाँ न सूर्य प्रकाशित होता है, न चंद्र, न तारागण। यह विद्युत भी वहाँ प्रकाशित नहीं होती। फिर भला अग्नि की तो बात ही क्या, वे प्रकाशित हैं, इसी कारण उनके पीछे पीछे सब कुछ प्रकाशित होता है। समग्र जगत उन्हीं की ज्योति से प्रकाशित है। तुम लोग उन्हीं माँ की शरण लिए रहो, वे तुम्हारे भीतर ही हैं। वे ही तुम लोगों के लिए प्रकाश का मार्ग खोल देंगी। ओम श्री राम कृष्णार्पणमस्तु।